जय हिंद फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, बिहार मद्य निषेध सिपाही भर्ती के लिए जो छः सौ नवासी पोस्ट के लिए जो विज्ञापन जारी किया गया था, उन सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी अपडेट लेके आ गया हूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको पता होगा कि आप सबने फॉर्म फिल कर दिया था और आप सबके लिए जो है वो एग्ज़ाम जो है उनतीस जनवरी दो हज़ार तेईस को होने वाला था, लेकिन यहाँ पे जो है आयोग की ओर से जो है अभी जो है फ़िलहाल एक नोटिस जारी किया गया है और आप सबका जो है एग्ज़ाम जो है वो उनतीस जनवरी 2023 को नहीं होने वाला है। जैसे देखते हैं यहाँ पे क्या नोटिस जारी किया गया है, ऑफिशियल डाटा यहाँ पे है। जैसे कि देख सकते हैं, अध्यक्ष केंद्र चयन परिषद सिपाही भर्ती बिहार पटना, सभी जिला पदाधिकारी यहाँ, यानी कि यहाँ पे जो है सभी डीएम को जो है यह निर्देश दिया गया है। ठीक है, जैसे देख सकते हैं सभी डीएम को ये लेटर जारी किया गया है। ये सीएसबीसी आयोग ने डीएम को लेटर जारी किया है कि जो है देखिए यहाँ पर प्रसंग दिया गया है और उसके बाद विषय क्या है, तो केंद्र चयन परिषद सिपाही भर्ती विज्ञापन संख्या जो दो दो हज़ार बाईस के अंतर्गत जो है मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग में मद्य निषेध सिपाही के जो छः सौ नवासी पोस्ट पर भर्ती प्रक्रिया था, उन अभ्यर्थियों की दिनांक उनतीस जनवरी दो हज़ार तेईस को रविवार को जो है प्रस्तावित लिखित परीक्षा अपरिहार्य कारणवश स्थगित करने के संबंध में। तो आप सबका जो है यहाँ पे उनतीस जनवरी को जो है जो एग्ज़ाम रविवार को होने वाला था मद्य निषेध सिपाही भर्ती दो हज़ार छः सौ नवासी पोस्ट के लिए, तो उन सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत दुख की बात है। उन सभी अभ्यर्थियों का जो है अब उनतीस जनवरी दो हज़ार तेईस को जो है वो एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा। और देख सकते हैं यहाँ पे जो सारा बताया गया कि उपयुक्त प्रासंगिक विषय के संबंध में कहना है कि केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती विज्ञापन संख्या जो दो दो हज़ार बाईस की प्रस्तावित लिखित परीक्षा अपरिहार्य कारणवश जो है किसी कारणवश से जो है उनतीस एक दो हज़ार तेईस रविवार को कराया जाना संभव नहीं है। ये जो है सीएसबीसी आयोग की ओर से जारी किया गया है और सभी बिहार के जितने भी ज़िले हैं, ठीक है, उन सभी ज़िले के डीएम को यह निर्देश दिया, दिया गया है कि यहाँ पे अभी जो है उनतीस जनवरी 2023 को जो है परीक्षा कराया जाना संभव नहीं है। इस परीक्षा हेतु जो है नई तिथि निर्धारित कर सूचित किया जाएगा। तो अब आपका जो है यहाँ पे एग्ज़ाम कब लिया जाएगा, तो यहाँ पे जैसे ही कोई भी अपडेट आता है, ठीक है, तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। लेकिन अभी यहाँ पे कोई भी डाटा जो है नहीं बताया गया कि आपका एग्ज़ाम चाहे मार्च या अप्रैल में लिया जाए, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं, अतः कृपया परीक्षा संबंधित सामान्य सामग्री के संकलन हेतु सत्रह एक दो हज़ार तेईस को नामित पदाधिकारी को परिषद कार्यालय न भेजा जाए। तो यानी कि आप सबका जो है अब जो है जो उनतीस जनवरी 2023 को जो एग्ज़ाम होने वाला था मद्य निषेध छः सौ नवासी पोस्ट के लिए, अब जो है आपका एग्ज़ाम यहाँ पे कैंसिल किया जाता है और आपका एग्ज़ाम जो है वो शायद मार्च या अप्रैल तक में हो जा हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे कोई भी अपडेट जारी किया जाता है तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।